जय हिंद guys, my name is Priyal और आज मैं बताती हूँ बेस्ट स्टेट सिलेक्शन के लिए कौन सी है आपके लिए। तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि अभी फॉर्म फिलिंग चल रही है। अभी जो आपकी फॉर्म फिलिंग है, आपको एक दिमाग में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है कि यार किस स्टेट से हम अपनी जॉब प्रोफाइल के लिए जॉब अप्लाई करें, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको ये वीडियो लेके आई हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। अब ये कब आपके मन में बात आती है बेस्ट स्टेट कब ढूंढें कौन सी है, ये तब आती है जब आपकी खुद की नेटिव स्टेट, होम स्टेट में वैकेंसी कम दिखती है। क्या नहीं है ये? हाँ जी, तो जब आपको अपनी खुद की स्टेट में वैकेंसी कम नज़र आती है तभी आप देखते हो कोई दूसरी स्टेट और आप चूज करना चाहते हो कि यार उन स्टेट्स में, अब इतनी सारी स्टेट्स हैं उनमें से मेरे लिए बेस्ट स्टेट कौन सी होगी, ठीक है। तो आप इसी बात में कंफ्यूज रहते हो और अगर ये चीज़ आप देखो तो ये बस एक पेपर के लिए नहीं, आप एसबीआई के लिए अप्लाई करोगे तो भी यही ढूंढोगे, आप आरआरबी के लिए अप्लाई करोगे तो भी ये ढूंढोगे, आईबीपीएस, रिजर्व बैंक, सबके लिए आप ये चीज़ प्रेफरेबली ढूंढोगे, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन मैं आपको बताती हूँ, लेकिन इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको पहले दिमाग में रखने चाहिए। ये चीज़ जो आपको कंफ्यूजन क्रिएट करती है, इससे रिलेटेड आपके पास बहुत सारी जानकारी और होनी चाहिए, ठीक है। बस आप कट ऑफ देख के अपनी बेस्ट स्टेट चूज नहीं किया करिए। देखो कट ऑफ लिस्ट आपके पास बिल्कुल होगी हर स्टेट की, अगर आप गूगल पे डालोगे तो आपको कट ऑफ लिस्ट मिलेगी। ये जो कट ऑफ लिस्ट रहती है उससे ही आप डिसाइड करते हो कि मेरे लिए बेस्ट स्टेट वही होगी जहाँ पे सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, या फिर मेरे लिए बेस्ट स्टेट वही होगी जहाँ का कट ऑफ सबसे कम जा रहा है। यही दो आपकी प्रेफरेंस होनी चाहिए, ठीक है। यही दो प्रेफरेंस आपकी चलती हैं। अब इन प्रेफरेंस के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें और मैटर करती हैं जब आप अपनी बेस्ट स्टेट ढूंढते हो फॉर द सिलेक्शन. क्लियर है? तो क्या चीज़ें हैं अगर आप इन तीनों एग्जामिनेशन और अगर इवन आप बोल दीजिए आरबीआई के लिए भी अप्लाई कर रहे हो तो आप ये क्वेश्चंस एक बात तो दिमाग में रखते हो कि प्रेफरेंस स्टेट सबसे पहले कौन सी रखनी चाहिए। तो एक एक करके मैं आपको चीज़ें इंडिया के अकॉर्डिंगली बताती हूँ, ठीक है। प्लीज गौर फरमाइएगा। सबसे पहले आपका जो प्रेफरेंस चार्ट है वो कैसा होना चाहिए कि सबसे पहले आपको अपनी होम स्टेट ही रेफर करनी चाहिए, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप अपनी होम स्टेट ही देखते हो तो इससे क्या रहता है कि आपका घर भी वहीं रहता है और घर वहाँ रहने से आपको सुविधाएं जो रहती हैं अपने होम स्टेट में वो बहुत ज़्यादा मिलती हैं। जैसे आपकी लोकल लैंग्वेज आपसे बनती है, आपको लोकल फूड पसंद होता है, ठीक है, आपको लोकल प्रेफरेंसेस, मतलब अगर आप चाहो भी तो आप अपना जैसे जॉब ख़त्म करिए आपने, उसके बाद जैसे आप अपने जो शुरू से अपना पूरा बनाया हुआ सिस्टम है कि अपने फ्रेंड सर्कल से मिल लिया, रिलेटिव से मिल लिया, जहाँ भी जाना है आपकी स्टेट के लिए आपको पूरा आइडिया रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको कहीं ना कहीं फ़ायदेमंद रहती है। Plus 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 home state में अधिकांश आपके घर रहते हैं, सुविधाएं पहले से बनी बनाई रहती हैं, तो ये सुविधाएं आपको थोड़ा सा बॉदर नहीं करती हैं।
क्योंकि जब आप एक नई जॉब पे आते हो तो जॉब पे आप जब ज्वाइनिंग करते हो तो जॉब के संग संग अगर आप शिफ्टिंग करते हो तो आपके लिए थोड़ा सा सरदर्द बनता है, और अगर आप अकेले हो तो बहुत ज़्यादा सरदर्द बन सकता है, ठीक है। और अगर आपकी न्यूली फैमिली है तो भी सरदर्द बन सकता है। ये बस मैं एक जनरल केस बता रही हूँ, लेकिन अगर आप कंफर्टेबल हो तो बिल्कुल होम स्टेट आप प्रेफर नहीं करो। लेकिन मैं जितना समझती हूँ, मैंने जितना ऑब्जर्व किया है कि अगर आप होम स्टेट में रहते हो तो आपके लिए ये सुविधाएं पहले आ जाती हैं, ठीक है। अब आपने होम स्टेट तो देख लिया, अब होम स्टेट में फ़ायदे क्या होते हैं और भी देखिए, आपकी बहुत सारी चीज़ें बनी बनाई आपको नज़र आती हैं, ठीक है। बस फिर आपको जो टेंशन रहता है परफॉर्मेंस का, आपके जॉब का रहता है। इसमें आपके फ़ायदा क्या होता है होम स्टेट में कि जब आपके इंटरनल पेपर्स होते हैं, ठीक है, जब आपके इंटरनल पेपर होते हैं, आप जैसे ही आप आते हो तो यहाँ पे कुछ जो एग्जामिनेशन होते हैं, कुछ जो आपके बैंक्स होते हैं वो तो आपके ईयर वाइज आपको प्रमोशन देते हैं, लेकिन कुछ आपको एग्जामिनेशन क्रैक वाले इंटरनल पेपर्स होते हैं उनके थ्रू भी आपको प्रमोशंस देते हैं। तो अगर आप इन चीज़ों पे थोड़ा रखें तो आप इंटरनल पेपर में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। बिल्कुल मैं क्लियर कट बात कर रही हूँ, सारी चीज़ें क्लियर। और अगर आप ये चीज़ आगे प्रोस्पेक्ट पे भी देखो कि अगर आपकी फैमिली आगे, डेफिनेटली आपकी फैमिली आगे मूव करती है और जब आपकी फैमिली बढ़ती है तो उस समय पे कहीं ना कहीं you need your family support, ठीक है। आपकी एक स्मॉल फैमिली को आपकी एक बड़ी फैमिली का सपोर्ट नीड रहता है और उस समय पे आप होम स्टेट पे वो सपोर्ट पाते हो, ठीक है। ये आपकी मेन प्रेफरेंस होनी चाहिए। अगर आप बोलते हो कि नहीं मैम ये चीज़ हमारे साथ नहीं हो पा रही है, हम तब भी एडजस्ट कर लेंगे, तो फिर आप देखते हो क्या इफ़ वैकेंसी इज़ लेस. आप बोलोगे मैम हमारे यहाँ स्टेट में हमने भर के भी देखा बहुत बार, लेकिन वैकेंसी हमारे यहाँ हर बार कम आ रही है, मैंने पहले भी भर के देखा लेकिन वैकेंसी कम होने के कारण मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो तुम ये वाला ऑप्शन डिलीट करोगे अपने दिमाग से। मैं बस बता रही हूँ अभी फॉर टाइम बीइंग आपने डिलीट किया है। फिर आप क्या देखोगे वैकेंसी हमारी कम है इसलिए मैं अदर स्टेट चूज़ कर रहा हूँ या कर रही हूँ। तो कुछ चीज़ें आपको दिमाग में रखनी है जब आप अदर स्टेट चूज़ करते हो, वो क्या चीज़ें हैं वो भी ध्यान रखिएगा। जब आप अदर स्टेट चूज़ करते हो तो आपको सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। जो आपकी खुद की स्टेट है, ठीक है, उस स्टेट से अदर स्टेट का जो डिस्टेंस होता है वो एक बार नाप लीजिए। अब बोलो मैम ऐसे नहीं, गूगल से नहीं, नॉर्मल कंडीशन पे, जैसे कोई व्यक्ति एमपी में है, अगर वो यूपी पे जॉब ले रहा है, ठीक है, वरना या फिर महाराष्ट्र में ले रहा है, तो ये कहीं ना कहीं इसके लिए डिस्टेंस कम है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति एमपी का है, वो जाके केरला में जॉब ले रहा है, तो डिस्टेंस काफ़ी है, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस होता है, ये अभी आपको लग रहा है कि मैम नहीं कोई बात नहीं, डिस्टेंस क्या है, हमें तो जॉब पे रहना है, लेकिन कहीं ना कहीं वही बात फंसती है वापस कि अगर आपको आपकी जो नई जगह है उसके लिए बस आप हो, जो नया आपका फ्रेंड सर्कल होगा वो होगा, कभी भी आपकी फैमिली को आपसे हमेशा मिलने में समस्या आएगी और आपको वहाँ जाने में समस्या आएगी, क्योंकि जाने आने में भी समय लगेगा, ठीक है, जाने आने में भी आपको काफ़ी दिन लग जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। अगर आप कोई स्टेट ढूंढ रहे हो तो नियर बाय स्टेट ढूंढो सबसे पहले।
फिर जिस स्टेट को ढूंढ रहे हो उसका फूड हैबिट आपकी फूड हैबिट से सूट करे। अब बोलोगे मैम खाने पीने का किसको रखा है, जॉब तो लग रही है, जॉब ये नहीं यार, देखो जॉब व्यक्ति क्यों करता है, जॉब इसलिए करता है कि वो अच्छे से थोड़ा सा वेल टू डू अपनी लाइफ बनाए, ठीक है। और अगर आप अपनी जॉब अच्छी करना चाह रहे हो, मतलब जॉब अच्छी ढूँढने के साथ साथ अगर आपको खाना ही आपके पसंद का नहीं मिल रहा तो आपके लिए वो जॉब भी उतनी, मन खुश तो आगे का काम खुश होता है, ठीक है। तो अगर आपका फूड ही हैबिट आपको सपोर्ट नहीं कर रहा है, ठीक है, कोई व्यक्ति को उसका फूड हैबिट ही सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो फिर आप कैसे रेफर कर पाओगे, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बातचीत क्या आती है, नेक्स्ट आता है लैंग्वेज। नेक्स्ट जो बातचीत आती है वो क्या आती है, लैंग्वेज। लैंग्वेज क्या होता है, लैंग्वेज भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है। और ये क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, ठीक है। ये जो आपका टेस्ट होता है, इस टेस्ट के अकॉर्डिंगली आपको क्या करना पड़ता है, इस टेस्ट के अकॉर्डिंगली आपको जब आप मेंस क्वालिफाई करते हुए इंटरव्यू में आते हो तब आपको यहाँ पे एलपीटी का भी टेस्ट होता है। आपको इस टेस्ट में तीन चीज़ें बननी चाहिए, रीड करते हुए उस लोकल लैंग्वेज को जिस स्टेट में आप जा रहे हो, ठीक है, आपको वहाँ का रीड करते रहना चाहिए, बोलते बननी चाहिए, स्पीक, ठीक है, और उसके बाद आपको लिखते भी बननी चाहिए। अब इतना हद से ज़्यादा नहीं लिखते बननी चाहिए, लेकिन नॉर्मल कंडीशन में आपको बेसिक सी चीज़ें जो हैं ये तीन चीज़ें बननी चाहिए। क्लियर है। तो एलपीटी टेस्ट ये होता है, ठीक है। अब आपसे ऐसा हो सकता है कि कोई नॉर्थ इंडिया वाला व्यक्ति है, कोई नॉर्थ इंडिया वाला व्यक्ति है, वो नॉर्थ इंडिया वाला व्यक्ति अगर शिफ्ट हो रहा है साउथ इंडिया की कोई सिटी में, ठीक है, जैसे अगर आप इधर ही देखिए, यहाँ पे अगर आप फोकस करें तो कोई व्यक्ति कहो सपोज यूपी का बंदा है या बंदी है, ठीक है, उसको शिफ्ट कहाँ होना है, उसको यहाँ शिफ्ट होना है, ठीक है। अब आपको पता है कि मैम यहाँ शिफ्ट होंगे, यहाँ शिफ्ट होंगे, यहाँ शिफ्ट होंगे, तो मैम इनकी तो बिल्कुल ही अलग लैंग्वेज हो जाती है। यूपी में हिंदी से आप काम चलाते हो, एमपी में भी हिंदी आती है, बिहार भी कहीं ना कहीं आप सीख जाते हो, यहाँ की भी लैंग्वेज में ज़्यादा उतना डिफरेंस नहीं है, राजस्थानी भी सीख जाते हो, पंजाब, ये सारी चीज़ें थोड़ी सी हमारी ना प्रेफरेबल लैंग्वेज होती हैं। तो अगर आप देखो कि अगर आप कोई नॉर्थ इंडिया की सिटी में मूव कर रहे हो, नॉर्थ इंडिया वाला व्यक्ति नॉर्थ इंडिया की किसी सिटी में मूव करता है, तो उसके लिए ये एलपीटी टेस्ट थोड़ा सा ईजी पड़ता है, ठीक है, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं उनकी जो मदर टंग होती है वो थोड़ी बहुत सिमिलर होती है, बन जाता है। लेकिन जैसे ही व्यक्ति महाराष्ट्र की बॉर्डर क्रॉस करते हुए नीचे मूव करता है, ठीक है, महाराष्ट्र भी कभी-कभी आप बोल सकते हो कि कहीं ना कहीं सिमिलर है, लेकिन जैसे ही आप नीचे मूव करते हो तो ये वाली जो स्टेट्स हैं ये आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, सीखना पड़ता है, बोल सकते हो एक अगर ऑनलाइन भी यूट्यूब का फ्री कोर्स भी देखो तो वो करना पड़ता है, ठीक है, वरना आपसे यहाँ की लैंग्वेजेस नहीं बनती। और ये लैंग्वेजेस क्यों आपसे पूछी जाती है कि एलपीटी का टेस्ट क्यों कराया जा रहा है, क्योंकि जब आप देखो कि एलपीटी का टेस्ट हो रहा है तो ये जो एलपीटी का टेस्ट होता है गाइस, ये इसलिए किया जाता है कि अगर आप क्लैरि, और ये चीज़ एक और क्लैरिफाई करती हूँ, ये मैं क्लर्क के लिए आपको बता रही हूँ सभी लोगों के लिए, ठीक है।
पीओ में तो आपको पता है कि मैम पीओ लेवल में तो ऑल इंडिया हमको मूव करना रहता है, तो ऑल इंडिया की तो हमसे लैंग्वेज बननी नहीं चाहिए, तो पीओ में एलपीटी टेस्ट नहीं होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप क्लर्क दे रहे हो किसी का भी, I B P S, R R B as well as आपका I B P S, R R B सबका, ठीक है, तो अगर आप क्लर्क लेवल पे पोस्टिंग लेते हो तो क्या होता है, आपको काउंटर फेसिंग रहती है आपकी, आपको लोगों, लोकल लोगों से मिलना पड़ता है, और लोकल लोगों से जब आप मिलते हो तो उनकी जो नेटिव लैंग्वेज है, होम स्टेट की लैंग्वेज है, वो आपको काउंटर पे फेस करनी पड़ती है। उनके कुछ लिखित में चीज़ें रहती हैं जो आपको काउंटर पे फेस करनी पड़ती है। संग ही संग आपको कभी-कभी कोई ऐसा व्यक्ति नज़र आता है जिसको आपकी लैंग्वेज ना हिंदी बन रही है ना इंग्लिश बन रही है, फॉर टाइम बीइंग मैं बोलती हूँ ये चीज़, अगर आप हिंदी मदर टंग जैसे मेरी है तो आप फिर वहाँ पे कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे और फिर ये चीज़ आपके लिए थोड़ी बॉदरिंग हो जाएगी। क्लियर है? तो इसलिए हमको एलपीटी टेस्ट करवाना पड़ता है और एलपी टेस्ट जो बच्चा क्वालिफाई करता है उसको वो होम स्टेट मेंस के बाद नज़र आती है और मिल जाती है। ठीक है, समझ में आ गया इसका इंपॉर्टेंस। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंस है, पहले तो दो तीन पॉइंट और मैं डिस्कस करती हूँ। अब एलपीटी टेस्ट क्या होता है? एलपीटी टेस्ट जो होता है, लोकल लैंग्वेज सबसे ज़्यादा कहाँ लगती है? लोकल लैंग्वेज जब आप आरआरबी का पेपर देते हो तो आरआरबी ग्रामीण बैंक, ग्रामीण बैंक में मतलब आप मान लीजिए रीजनल बैंक, रीजनल बैंक का मेन प्रेफरेंस क्या होगा कि आपसे जो कनेक्टिविटी रहेगी वो रीजनल लोगों की होगी, जो लोकल पीपल होंगे, के के सी सी बनवाने और ये सारी चीज़ें जो आपसे काउंटर फेसिंग होगी। जब आप इन लोकल पीपल से मिलोगे तो इन लोगों को ना इंग्लिश बनेगी ना इन लोगों को आपकी नेटिव लैंग्वेज हिंदी, हिंदी बनेगी। ठीक है, तब आप क्या करोगे? तो मैम हाँ जी ये बात भी बनती है, तो इसलिए आपसे आरआरबी के लिए ये चीज़ होती है। लेकिन आरआरबी के लिए एक और फ़ायदेमंद चीज़ क्या होती है कि आरआरबी का जब आप मेन क्वालिफाई करते हो ना तो ज्वाइनिंग और मेन में थोड़ा समय रहता है, चार छः महीने का। इस समय में अगर आप केपेबल हो तो लर्न कर लो लैंग्वेज, पूरे हद तक कोर्स करना चाहो तो कर लो कहीं से, ठीक है, तो ये आपके लिए एक चीज़ अच्छी होगी। लेकिन अगर आप यही चीज़ कोई साउथ की स्टेट में है, मैं अपना प्रेफरेंस लेके चल रही हूँ गाइस, तो इसको अदरवाइज नहीं लीजिएगा। मैं अगर नॉर्थ का व्यक्ति हूँ, नॉर्थ की व्यक्ति हूँ, तो मुझे अगर साउथ में शिफ्ट होना है तो मैंने पहले तो मैं ध्यान क्या रखूँगी, पहले मैं क्लर्क का प्री निकालूंगी, फिर मैं मेंस निकालूंगी, फिर मेरे को इंटरव्यू भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। प्री मेंस इंटरव्यू करने के बाद फिर उसके बाद मेरे पास जो समय रहेगा ज्वाइनिंग का वो बहुत कम रहेगा। उतने समय में मैं समय नहीं दे सकती कि मैं उस रीजन की लैंग्वेज लर्न करूं। अगर आप कर पाएंगे वेल टू डू, लेकिन जनरल केस में एक नॉर्मल व्यक्ति नहीं कर पाता है, ठीक है। तो अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा फेस अभी से करके रखो तो ये बात आपकी समझ में आ जाएगी, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट कंडीशन पे, ठीक है। आपको अब बोलोगे मैम अब क्या करें, अगर हमको अब ये चीज़ एलपीटी ही बॉदर कर रहा है सबसे ज़्यादा, बाकी सब तो हम लोग एडजस्ट कर लेंगे, एलपीटी बॉदर कर रहा है। अब देखो एक चीज़ मैं आपको मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताती हूँ, आपकी खुद की स्टेट से जो नेक्स्ट स्टेट है जितना ज़्यादा डिस्टेंस होता है, देखो उतना ज़्यादा ना आपको जो बोलते हैं ना कन्वीनियंस जो होता है वो कम होने लगता है, ठीक है। ये चीज़ प्लीज़ मानिएगा। अभी आप लोग जैसे कभी भी कहीं शिफ्ट नहीं हुए हो, जो लोग शिफ्ट हुए हैं एक बार उनसे ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलो ये कहीं ना कहीं आप लोग लेकिन मैनेजेबल रहता है, ये थोड़ा बहुत मैनेज कर पाओगे तो ठीक है। अब बोलोगे मैम अगर नहीं करना है तो क्या करें, अब ये तीन बॉदर कर ही रहा है कोई ना कोई, तो भाई एक चीज़ है, फोकस करो और आपकी जो खुद की लोकल स्टेट है उस पर ध्यान दो। और यहाँ पे अगर लिखा है कि यार अगर आपको एक और चीज़ ध्यान रखनी है कि जैसे आप किसी जॉब पे जाते हो तो जॉब में साठ साल तक आपको उस जॉब को ज्वाइन करके रखना है, ठीक है। साठ साल की उम्र तक आपको उस जॉइन जॉब को ज्वाइन करके रखना है, क्योंकि इसके बाद आपका रिटायरमेंट होगा। आप क्या मेंटली इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हो कि हम इस स्टेट को, देखो अभी तो आपको बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है कि यार वैकेंसी नहीं है तो तुम वैकेंसी देख के चले जाते हो स्टेट में, ठीक है, चले जाते हो, लेकिन आगे का भी फ्यूचर, अगला साठ साल भी अपना ऑब्जर्व करो कि अगला साठ साल जो मेरा आने वाला है या मेरे परिवार का आने वाला है वो उसी स्टेट में बीतेगा, ठीक है। वहीं के लोकल लैंग्वेज, वहीं के लोकल पीपल, सब आपके लिए न्यू रहेगा और वो आपके लिए आपकी खुद की फैमिली से थोड़ा दूर रहेगा, ठीक है। ये एक जनरल बातचीत, ठीक है। तो जब आप इस चीज़ को देखोगे तो आप अपने आप पहले फोकस करो, अगर आप वहाँ सस्टेन कर पा रहे हो, वहाँ अगर आप आराम से रह पाओगे, रह सकोगे, रह लोगे, ठीक है, तब आप इस चीज़ को प्रेफर करो, ठीक है। अगर नहीं कर पा रहे हो तो एक और सोल्यूशन है मेरे पास, प्लीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगर आप ये सारे में से कोई भी पॉइंट नहीं कर पा रहे हो तो मैम क्या किया जाए, क्या किया जाए जो आप एफर्ट लगा रहे हो ना, भले तुम्हें ऐसा लग रहा है मैम वैकेंसी कम है, वैकेंसी कम है, तुम्हें एक चाहिए है, ये हर व्यक्ति बोलता है, और एक जो चाहिए रहती है वो वैकेंसी कम रहती है, और हमें जो एक चाहिए रहती है पोजीशन वो कब मिलती है, जब हम अपना जो अभी एफर्ट लगा रहे हैं, ठीक है। आपको ये डर क्यों है अंदर, पहले बताओ। यही है ना कि मैम हमारा उतना लेवल नहीं है कि हम उन उन गिनती की वैकेंसी के अंदर आ जाएं, ठीक है। तो आपको अपना एफर्ट, अगर आपके बस में है ये चीज़, अगर आप अपना एफर्ट बढ़ा दोगे, क्योंकि तुम्हें पता है तुम्हारी स्टेट से बाकी बच्चों का भी तो कुछ एफर्ट हो रहा है, वो लोग तो निकाल पा रहे हैं उस वैकेंसी से। सपोज मैं ऐसा मान लेती हूँ कि उस वैकेंसी, सपोज दो सौ वैकेंसी है आपके स्टेट में, चलो मैं इतना मान लेती हूँ, ठीक। तो आप क्या देखोगे कि मैम उन दो सौ के बीच में, उन दो सौ में से सबसे तो बन रहा है, तो आपका एफर्ट मतलब उनसे कम है, तो आप अपना एक काम करो ना, इतनी ज़्यादा पंचायत से बेटर है, मैं एक फैक्ट बताती हूँ और इसको अदरवाइज मत लीजिएगा, इतनी पंचायत से बेटर अपना जो कार्य शक्ति है वो थोड़ी बढ़ा दो, एफर्ट करना इस एग्जामिनेशन के लिए और बढ़ा दो, अपनी प्रिपरेशन और तेज बूस्ट कर दो, ठीक है। जब ये करोगे तो उनके अंदर आ जाओगे तो फिर आगे की सारी स्टेट बदलना बदलना सब खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो अपने पे विश्वास करो, एफर्ट थोड़ा अपना मल्टीपल करो, मल्टीपल एफर्ट्स करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ और अपनी कोशिश करो होम स्टेट पे ही रहने का, ठीक है, कोशिश करेगा। और ये चीज़ अगर बच्चे बोलते हैं कि मैम मैरिटल ग्राउंड पे हम लोगों को भी ऐसा बहुत सारे लोगों को टेंशन रहती है कि मैरिटल ग्राउंड पे हमारा जो स्टेट होता है वो चेंज होता है। हाँ जी होता है, लेकिन कब होता है? क्योंकि देखो आपने जिस स्टेट से वैकेंसी भरी है ना, जिन स्टेट की वैकेंसी आपने ऑक्यूपाई करी है, वो स्टेट कोशिश करेगा कि वो बंदा उस वैकेंसी पे काफ़ी समय तक रहा है। तो ये चीज़ कभी-कभी मैरिटल ग्राउंड और बाकी सारे ग्राउंड पे भी ना दो-दो साल तक खिंच जाती है, मतलब आप दो-दो साल तक शिफ्ट नहीं कर पाते हो, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि मैरिटल ग्राउंड हो या ये चीज़ हो, क्योंकि उनका भी कहना सही है, क्योंकि जब आप स्टेट चेंज करते हो ना, स्टेट चेंज करने में आपने सबसे पहले उनकी वैकेंसी डिस्टर्ब करी, ठीक है, आपने वो वैकेंसी, फिर वो वैकेंसी खाली हो जाएगी, फिर वैकेंसी के लिए कोई चाहिए, है ना, और दूसरे की वैकेंसी आपको जिस स्टेट में आप जा रहे हो उस पर वैकेंसी नहीं हुई तो आपको उस वैकेंसी को अपनाना है, मतलब वेकेंट सीट है नहीं लेकिन आप वहाँ पे जाना चाह रहे हो, ठीक है, समझ रहे हो बातचीत, क्लियर है। तो ये चीज़ प्रेफर। और एक और चीज़ होता है जो आपका सिस्टम रहता है, ठीक है, तो सिस्टम आपको अपनी स्टेट में रखना चाहेगा कि यार हमें कमी है वैकेंसी इसलिए दी है हमने, आप दूसरे में जाओगे तो बोलो यार, मतलब ये सिस्टम भी थोड़ा सा अवॉइड करता है, सिस्टम तो ऐसा नहीं, मेनली ये कंडीशन आती है, क्लियर। अब आते भाई तुम्हें क्या अवॉइड करना है, ठीक है, आपको अवॉइड, अब आप बोल रहे हो नहीं मैम अब ठीक है, अब एफर्ट भी उतना नहीं बढ़ा पा रहे हैं, ठीक है, और अगर हम सोच रहे हैं अब हमने ठान लिया है किसी और ही स्टेट से भरते हैं, ठीक है, तो अवॉइड क्या करना है, अवॉइड तुम्हें वो वाली स्टेट करनी है जो तुम्हारे लिए कंपैटिबल नहीं है, ठीक है। अब तुमने समझ लिया है तुम्हारे लिए क्या कंपैटिबल है क्या नहीं है, तो अब आपकी लाइफस्टाइल से जो चीज़ कंपैटिबल नहीं है, आपको ऐसा लगता है कि यार ये वाली स्टेट, जैसे मैं अगर एमपी से हूँ तो मैं सोचूंगी यार यूपी मुझे मिल जाएगा तो ठीक है, कंपैटिबल है, ठीक है, कंपैटिबल है। अब देखो वेदर भी चेंज रहता है, ये चीज़ ध्यान रखिए, वेदर भी चेंज रहता है, ठीक है, तो वेदर चेंज होगा, हर चीज़ चेंज होगी, तो हर चीज़ आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है। नहीं मैं सोचूंगी राजस्थान आप जाने का, ठीक है, तो मैं कंपैटिबल हूँ तो मैं बिल्कुल उसमें जाऊंगी, लेकिन अगर मैं सोचूंगी तो मैं अगर एमपी की हूँ तो मैं साउथ इंडिया साइड प्रेफर कम करूँगी। वैसे तो आप कुछ नहीं है तो फिर साउथ इंडिया साइड में जाऊंगी, क्योंकि अगर मेरे हस्बैंड है, जैसे मैं मैरिड हूँ, जैसे मेरे हस्बैंड है, तो तब मैं प्रेफरेंस, मेरी बेस्ट प्रेफरेंस साउथ इंडिया रखूँगी, ठीक है। तो इस केस में आपकी सिचुएशन, एक व्यक्ति की जो पर्टिकुलर सिचुएशन होती है वो व्यक्ति की अलग-अलग वेरिएबल रहती है, ठीक है। मैरिटल ग्राउंड में कोई बोल रहा है तो मैरिटल ग्राउंड में वो वहाँ पहुँच रहा है। कभी-कभी ऐसा होता है कि सपोज आपके पिता, आपके जो भी पेरेंट्स हैं, जो भी हैं, उनका कहो उनने कहीं और जॉब शिफ्ट कर ली तो भी आप मूव करोगे। सपोज आपके जो स्पाउस हैं या फिर आपकी वाइफ है वो किसी और स्टेट में है तो भी आप ग्राउंड लगाओगे, या फिर आपको खुद अपना लोकल स्टेट से किसी और स्टेट में भी जाना है, ठीक है, तो वो अलग-अलग सिचुएशन रहेगी व्यक्ति की, ठीक है। क्लियर हुआ ये सब बातें। अब आपको एक चीज़, अगर आप हार्म की बात करें तो आपको खुद जज करना है कि क्या चीज़ आपको हार्म करेगी, लॉन्ग टर्म तक दूसरी स्टेट में सर्वाइव करना कि शॉर्ट टर्म तक भी सर्वाइव करना। कुछ लोग शॉर्ट टर्म भी सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, कुछ लॉन्ग टर्म भी नहीं। लेकिन अगर आप सोचते हो कि नहीं मैम मैं सब में करूँगा तो फिर तुम्हारे लिए कोई चीज़ हार्म नहीं करेगी, नथिंग विल हार्म यू, ठीक है। तो इट्स ऑल योर डिसीजन। अब बोलोगे मैम और कंफ्यूज हो गए, कंफ्यूजन नहीं है, ये रियलिटी है, ठीक है।
समझ में आया कि अगर आप ये चीज़ देखोगे तो ये आपकी रियलिटी है कि आपको किस स्टेट से अपनी भरनी है एग्जामिनेशन, ठीक है। तो अब आप पे डिपेंड करता है, अगर आप बोलो कि मैम कट ऑफ बता दीजिएगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मैम मुझे अलग-अलग स्टेट के कट ऑफ चाहिए, तो मैं आपको कल कमेंट बॉक्स में इसकी एक कम जो हमारा ये होता है ना कम्युनिटी बॉक्स, कम्युनिटी बॉक्स में मैं कट ऑफ डाल दूंगी अलग-अलग स्टेट का, फिर तुम्हारा जैसा भी इच्छा हो आप उस पर आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। So hopefully you like this session. और हाँ जी, बहुत सारी चीज़ें दिमाग से क्लियर भी हुई होंगी, बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होंगी जो हाँ हमें सोचने विचारने पे थोड़ा सा मजबूर कर रही होंगी, ठीक है। तो जैसा भी चूज़ कर रहे हो अपनी स्वेच्छा से चूज़ करिएगा, बिल्कुल किसी चीज़ को हड़बड़ी में नहीं करिएगा, क्योंकि तुम्हारे आने वाले, अगर तुम ऑफिसर या फिर क्लर्क क्लरिकल लेवल पे पहुंचते हो तो तुम्हारे आने वाले साठ साल वहीं पे जाने वाले हैं, ठीक है। चलिए, so take care of yourself, tata bye bye. और सेशन पसंद आया हो थैंक यू सो मच। और अगर आप लोग मेरी क्लासेस पसंद भी करते हो तो प्लीज़ मेरी क्लासेस ज्वाइन किया करो। मेरी क्लासेस कितने बजे रहती हैं? डेली थ्री पी एम पे मैं रीजनिंग की क्लास लेती हूँ, तो आप लोग सभी लोग तीन बजे मुझे तीन पी एम, ठीक है, थ्री पी एम पे मेरी रीजनिंग की क्लास रहती है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। SLV Banking Guru को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी और जैसे हमारे न्यू वीडियोस आएंगे, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो मैं ऐसे ही और वीडियोस आपके सामने लेते आऊँगी, ठीक है। चलिए, जय हिंद गाइस, थैंक यू।